The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
So so, हम बात कर रहे हैं हार्ट के एक ऐसे टेस्ट का जो आपके हार्ट के बारे में हमें बहुत कुछ बता देगा। आपने हार्ट का ईसीजी के बारे में तो सुना ही होगा, आज हम आपको बताएंगे होल्टर क्या होता है। ईसीजी वो होता है जो हार्ट के इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को कुछ एक सेकंड के लिए एक पेपर पे उतार लेता है। हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऐसे ऐसे करके आपको दिख जाती है। होल्टर एक ऐसी मशीन है जो कंटिन्यूअसली हार्ट की रिदम जो ईसीजी है वो रिकॉर्ड करता रहता है। और होल्टर की जो मशीन है वो आप गले में पहनते हैं, मतलब छाती में दो तीन इलेक्ट्रोड लगते हैं और वो लटकता रहता है। जिस तरह बिग बॉस का माइक लटकता है वैसे होल्टर आपके छाती में या फिर आपके इधर कंधे से लटका सकते हैं। और ये आप लटका के अपने कपड़े के अंदर पूरा दिन पहन के घूम सकते हैं। घर पे होता है ये टेस्ट, अस्पताल में रहने की ज़रूरत नहीं, रहते हुए भी हो सकता है, ऑब्वियस सी बात है, और घर पे भी हो सकता है। इस टेस्ट में आपको 24 से 48 घंटे तक या उससे कम भी, कभी-कभी 18 घंटे, कभी 24 घंटे, कभी 48 घंटे, इतना लंबा तक होल्टर किया जा सकता है। होल्टर में इलेक्ट्रोड्स लगाए जाएंगे चेस्ट में और छोटी सी वायर, छोटा सा डिवाइस होगा जो आप कैरी करेंगे, पाउच या एक पॉकेट बना के उसमें रखा जाएगा। उसमें बैटरी होती है, बैटरी से ये चलता है। उसमें आपको कभी-कभी एक बटन भी होता है, बटन बटन पे मतलब आपको क्या करना है, अगर आपको कोई रिदम प्रॉब्लम हो रही है, कोई चक्कर आ रहा है, कोई दिक्कत हो रही है, तो आप बटन दबाएंगे कि हमें दिक्कत हो रही है, वो रिकॉर्ड हो जाएगा कि आपको दिक्कत हो रही है। That is there. <clears throat> उसके अलावा you have to keep a diary जो आप कर रहे हैं पूरा पूरा दिन कि आज मैंने इतने बजे से इतने बजे तक ये किया, उतने बजे से उतने बजे तक ये किया, ताकि हमें ये पता चले कि भाई आपको अगर होल्टर की रिकॉर्डिंग में कोई गड़बड़ी आई है तो उतने बजे आप क्या कर रहे थे तो आप बता पाओ। नंबर दो। नंबर तीन, आपको आ, ये बताया जाएगा कि होल्टर की मशीन का देखभाल कैसे करना है। नंबर चार, जब आपका doctor देखेगा उसको तो वो आपको बताएगा कि आपके इस तरीके के रिदम प्रॉब्लम आई है। और इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि <clears throat> आ, अगर आपके सिम्टम आए हैं कोई, तो आप सिम्टम बताएं कि मेरे को चक्कर आए थे, इतने बजे आए थे, इतने देर के लिए आए थे, ताकि होल्टर की फाइंडिंग, होल्टर में जो हुआ उसके साथ उसको मैच किया जाए। ये आप ध्यान रखें। इलेक्ट्रोड्स भी सही तरीके से अटैच होना, यानी कभी निकल रहे, कभी लग रहे, कभी निकल रहे, कभी लग रहे, तो कोई फायदा नहीं होगा। सो, आपको क्या ध्यान रखना, और आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जब आप वो पहन रहे हो होल्टर की मशीन, तब आपने कुछ हाई वोल्टेज एरियाज या कोई मैग्नेट या मेटल डिटेक्टर के आसपास या इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट जैसी कोई चीज़ नहीं लेनी है, वरना वो उसकी रीडिंग से उसमें अर्थिंग डालेगा, उसमें आर्टिफैक्ट्स पैदा करेगा।
आपको इसके साथ अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ को मॉनिटर, अपना जो भी आप नॉर्मल एक्टिविटी करते हो दिन भर में वही करनी है। नहीं कि होल्टर पहना है आज पूरा दिन बैठूंगा, नहीं। आप रेगुलर, रेगुलरली जो जो करते हैं, जहाँ जहाँ जाते हैं, जिम जाते हैं, जो करते हैं, दौड़ करते हैं, एक्सरसाइज करते हो, काम पे जाते हो, गाड़ी चलाते हो, सब करो। आपको इन एक्सेस एक्सरसाइज करने को भी बोला जा सकता है कि एक्सरसाइज करना भाई, एक्सरसाइज का भी इफेक्ट देख लेंगे, जो भी आपने एक्सरसाइज करी है वो आप बताएंगे इतने बजे की है। सो <clears throat> होल्टर के लिए ये प्रिपरेशन, ये होता है टेस्ट। इसके लिए कोई खास स्पेशल प्रिपरेशन नहीं होता, इसमें कोई आपको पेन नहीं होता, कोई चुभन नहीं होती, पेनलेस टेस्ट है आपका ये रहता है। हाँ, ये है कि जहाँ वो होल्टर का लीड लगाया जाएगा उस लीड पे हो सकता है अगर आपके बहुत सारे बाल हैं तो बाल को वहाँ पे थोड़ा सा निकालना पड़े। तो इसको कब किया जाता है? जब भी हमें लगता है कि आपकी हार्ट की रिदम में कोई प्रॉब्लम है जो ईसीजी में पकड़ी नहीं गई, या कभी आ रही है कभी नहीं आ रही ईसीजी में, तो ये देखना होता है कि कितनी बार आ रही है, कितनी रेगुलर आ रही है और कोई मेजर प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। सो अगर हार्ट रिदम में प्रॉब्लम है या कभी कोई मेजर बीमारी हो चुकी है हार्ट की, हार्ट अटैक हो गया है, आ, कोई खासकर पाल्पिटेशन अगर आते हैं आपको, धड़कन में पाल्पिटेशन या फिर चक्कर आते हैं, पाल्पिटेशन होते हैं, धड़कन धड़धड़ धड़धड़ हार्ट होता है या चक्कर आते हैं, तो होल्टर करके देखा जाता है कि हार्ट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आ, <clears throat> कोई हार्ट की बड़ी मेडिसिन चालू करने से पहले भी देखा जा सकता है। इसके अलावा जो हार्ट के रिदम प्रॉब्लम्स है, जैसे atrial fibrillation, atrial flutter, multifocal atrial tachycardia, PSVT, paroxysmal supraventricular tachycardia, slow heart rate, fast heart rate, ventricular tachycardia, bradycardia, ये सारी चीज़ें जो है ये वेंट्रिकुलर, ये टक, ये रिदम प्रॉब्लम के नाम है, रिदम प्रॉब्लम की बीमारियों के नाम है जो पकड़े जा सकते हैं होल्टर में। नॉर्मल एक्टिविटीज़ करते हुए नॉर्मल होल्टर, अगर आपकी रिपोर्ट नॉर्मल है तो आपको कोई एबनॉर्मल फाइंडिंग, कोई एबनॉर्मल हार्ट रिदम पैटर्न, कोई एबनॉर्मल इनमें से कुछ नहीं आएगा। एबनॉर्मल आएगा तो ये देखा जाएगा कौन सी रिदम प्रॉब्लम आ रही है इनमें से, कब आ रही है, कितनी देर के लिए आ रही है, सिंगल बीट में रिदम प्रॉब्लम है या कंटिन्यूअस कपलेट है, दो बीट है या ट्रिपलेट है, तीन बीट एक साथ गलत आ रही है, या फिर पूरा का पूरा रन है। रन मतलब गलत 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 गलत, ऐसे रन होता है तो आपको चक्कर आ सकता है, ठीक है। <clears throat> स्किप बीट हो जाने से कभी मेजर दिक्कत नहीं आती हार्ट में, चक्कर वक्कर नहीं आता, क्योंकि एक बीट गलत होगी तो भी हार्ट वापस अपनी रिदम पकड़ लेता है। जस्ट लाइक साइकिल का एक दिन एक बार पैडल नहीं मारा तो साइकिल रुक नहीं जाएगी, लेकिन अगर मारना बंद कर दिया तो साइकिल आपकी रुक जाएगी, है कि नहीं? अगर अनलेस एंड अनटिल ढलान है, सिंपल सी चीज़ है। वैसे ही हार्ट का है, सही से धड़का नहीं तो गड़बड़ हो जाती है। सो, इसमें कोई खास रिस्क नहीं है, कोई स्किन रिएक्शन नहीं है, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। There is no problem with the test, no दे, बस इसका एक कॉस्ट फैक्टर है। इसका नाम दूसरे जैसे ambulatory echocardiography, ambulatory electrocardiography, electrocardiography Holter monitor भी बोला जाता है। इसी के जैसा एक और टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं लूप रिकॉर्डर, जो extended loop recorder, E L R loop recorder इस नाम से भी जाना जाता है, जो एक एक हफ्ते तक पहना जा सकता है। एक एक हफ्ते तक आप पहन सकते हो। एक हफ्ते के अंदर आपके उस रिदम प्रॉब्लम जो अगर हार्ट में होगी वो पकड़ी जाएगी, क्योंकि होल्टर में एक प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम है, मान लो आपको हफ्ते में एक बार चक्कर आता है, हफ्ते में एक बार पाल्पिटेशन होता है, या दो दिन तीन दिन में एक बार होता है, और आपने कहा चलो होल्टर करते हैं, चलो होल्टर करते हैं, होल्टर लगाया उस दिन आपको नहीं हुआ, उस दिन नहीं हुआ तो होल्टर नॉर्मल आएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप नॉर्मल हो, नहीं, हमें ये देखना था कि उस दिन उस टाइम जब हुआ था पाल्पिटेशन, जब गड़बड़ हुई थी, चक्कर आया था, तब ईसीजी में कोई गड़बड़ थी कि नहीं। तो उस समय की ईसीजी लेना कई बार इंपॉसिबल हो जाता है, क्योंकि वो थोड़ी देर के लिए होता है, अस्पताल तक या ईसीजी तक जब पहुंचोगे तब तक खत्म हो जाता है। तो इसलिए होल्टर उसमें काम आता है। So Holter monitoring is a very important thing, very important test which everybody should know about, Holter E L R. So ये रिदम प्रॉब्लम के लिए है और कभी कोई पाल्पिटेशन या डिजीनेस जैसी सिम्टम हो उसके लिए है। इसमें अगर गड़बड़ आती है तो उसके आगे फिर उसके हिसाब से इलाज किया जाता है, चाहे वो हार्ट अटैक का प्रॉब्लम हो, रिदम प्रॉब्लम हो। रिदम में जैसे मैंने कहा हार्ट के चार चेम्बर होते हैं, ऊपर दो एट्रियम होते हैं, नीचे दो वेंट्रिकल होते हैं। एट्रियम जो है, एट्रियम अगर धड़कने धड़कने की जगह फड़फड़ाने लगे तो उसको एट्रियल फिब्रिलेशन बोलते हैं, और अगर थोड़ा धीरे धीरे फड़फड़ाने लगे धड़कने की जगह तो उसको एट्रियल फ्लटर बोलते हैं। ये फ्लटर है, ये फिब्रिलेशन, ठीक है, ये तो वो सब पकड़े जा सकते हैं। मल्टीफोकल एट्रियल टकीकार्डिया मतलब दिल की धड़कन एट्रियम से आ रही है, बस बहुत फास्ट आ रही है। And <clears throat> P S V T is also fast, slow heart rate, bradycardia का नाम है, ब्रेडिकार्डिया मतलब slow heart rate, slow heart rate. Ventricular tachycardia मतलब ऊपर से नहीं नीचे से ही टकीकार्डिया हो रहा है, और नीचे का वेंट्रिकुलर टकीकार्डिया डेंजरस हो सकता है, चक्कर आ सकता है, हार्ट रुक सकता है, डेथ हो सकती है, सडन डेथ हो सकती है वीटी में, वीटी वीएफ में कन्वर्ट हो गया तो। सो ऐसे डेंजरस चीज़ों के लिए ही आपको ये टेस्ट कराना पड़ता है। That's all. I hope you understood the concept of Holter. If not, then please write your questions, and we have a lot of videos on heart test जो कि आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे, यूट्यूब पे। और कोई किसी के पास सवाल हो तो ज़रूर लिखिए। याद रखिए ईसीजी अलग है, इकोकार्डियोग्राफी अलग है, होल्टर अलग है, टीएमटी अलग है, स्ट्रेस इको अलग है, स्ट्रेस थैलियम अलग है, एंजियोग्राफी अलग है। ये सारे टेस्ट हैं। सो ये सारे टेस्ट से पता चलता है हार्ट में क्या बीमारी है। ऐसा नहीं है कि एक ही टेस्ट करके सब पता चल जाएगा, ऐसा नहीं है कि सारे के सारे टेस्ट करने ज़रूरी होते हैं। हर पेशेंट में सब टेस्ट नहीं होते, हर पेशेंट में एक ही टेस्ट नहीं होगा। तो इसलिए हर पेशेंट में होल्टर की ज़रूरत नहीं होती है। डिसीजन कि आपके केस में कौन सा टेस्ट चाहिए, आपके केस में ज़रूरत है कि नहीं है, ये doctor का है। इसलिए आप अपने सिम्टम्स के साथ, अगर आपको किसी प्रकार का चक्कर, पाल्पिटेशन, घबराहट, पैनिक, पैनिक अटैक, एंजाइटी ऐसा कुछ होता है तो आप अपने doctor के पास जाएंगे, आप ईसीजी करा के जा सकते हैं। आपका doctor ये देखेगा कि वो पैनिक अटैक ही है, एंजाइटी ही है, या वो रिदम प्रॉब्लम हो सकती है हार्ट के अंदर। इसमें ये थोड़ा काम करता है कि आपके एक तो ये स्टेथोस्कोप से हम रिदम देख सकते हैं उस वक्त की, अगर उस वक्त की रिदम में ही कोई प्रॉब्लम है, कोई मरमर है, कोई हार्ट में अलग साउंड है, तो फिर होल्टर या इकोकार्डियोग्राफी दोनों ज़रूरी हो जाते हैं। ये दोनों ही ज़रूरी हो जाते हैं। इकोकार्डियोग्राफी से हार्ट का स्ट्रक्चर देखा जा सकता है, होल्टर से हम रिदम देख सकते हैं या ईसीजी रिपीट कर सकते हैं कि इस वक्त रिदम क्या गड़बड़ा रही है। और साथ ही आप घर पे भी अपने पल्स देख सकते हैं। पल्स देखने का तरीका मैंने पहले समझाया था, अंगूठे के नीचे से हाथ नीचे लेके जाइए और ये अंगूठे के जस्ट नीचे आपने तीन फिंगर यहाँ रखनी है। ये तीन फिंगर में आपको पल्स महसूस हो जाएगी जस्ट अंगूठे से लग के, अंगूठे से लग के, इधर नहीं देखना, इधर नहीं देखना, बस अंगूठे से लग के पल्स महसूस हो जाएगी। आप इसे गिन सकते हैं एक मिनट में, और अगर नहीं महसूस हुई तो हाथ को थोड़ा ढीला कर दीजिएगा, अपने आप हो जाएगी। इस तरह से आप अपना पल्स अपना मॉनिटर कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो सके। Thank you so much. Stay connected, stay healthy.